हलो एवरिवन एम अंश्य अगरवाल आप सभी की तैयारी बहुत ज्याद अच्छी चल रही है और आप सभी के 95 प्लस 98 प्लस परसेंटायल आने वाले और जितने भी हमारे सब्सक्राइबर हैं उन सब के 99 प्लस परसेंटायल आने वाले ठीक है आज का सेट जो है आपको स्क्र प्रेंटी से बोल रहा है कि इससे आसान सॉल्यूशन आपने सेट का कभी देखा नहीं होगा पूरे यहर में बले आप किसी भी इंस्टेट्यूट में गए हो है ना हमने इसका सॉल्यूशन एकदम पॉसिबल वे में आपको समझाने की कोशिश की है ठीक है तो जब तक आप सॉल कर रहे है तब तक मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि हमारा कैट 300 Most Important Questions जो थे Quantitative Updates के यह पूरे अप्लोड हो चुके हैं तो जिनको भी कैट 300 Most Important Questions चाहिए वो अपनी Gmail ID से payment करने के बाद हमें support at the red the creatorsworld.com पे transaction details भीज़ देजिए within 3 hours आपको पूरी लिंक्स मिल जाएंगी total 12 लिंक्स है मैं आपको बता देता हूँ हर लिंक में 25 questions है on an average जो डूरेशन है हर लिंक की वह 1 hour की तो 12 लिंक्स मीन 12 hours तो approximately 12 hours के वीडियो है जो की बहुत ज्यादा important है इसमें हमने काफी सारी short tricks बताई है जो आपको नहीं पता हूँगी ठीक है तो वीडियो के last में पूरी payment detail लिखी रहेगी अब पेई करके अभी भी अपना सहमय को सही use कर सकते हैं तो अभी भी आपके पास यह जो time बचा है उसका बहुत proper use कर सकते हैं उनको देखके क्योंकि जितने भी लोग हमारे YouTube चैनल से अभी मिलेगी और आप काफी नहीं नीच यह सीखोगे ठीक है तो अमीद है आपने यह question कर लिया होगा तो अब इसका solution देखते है question में एक चीद ध्यान रखना बहुत आराम-ाराम से पढ़ना और एक-एक point अच्छे है समझना टिक पढ़ते है the base exchange rate of currency X with respect to currency Y is the number of units of currency Y which is equivalent to value to one unit of currency X है ना लाइक मैं मोटा मोटा इसको इससे समझा देता हूं X अगर dollar मानले Y rupees मानले तो 1 dollar जो होगा वो अभी 70 rupees के आसपास है है ना मानलो ऐसी 70 है अगर है ना तो यह ही लिखा है 1 unit of currency X is equal to 70 units of currency Y है ना ठीक है आगे currency exchange outlets buy currency at buying exchange rates buying exchange rate पे लेते हैं जो की lower than base exchange rates से ठीक है और sell currency at selling exchange rates जो की higher than the base exchange rate है ना तो सही बात है तभी तो उनको profit भी होगा जो यह outlets होते है ठीक है तो practical type ही question है इसको ध्यान से समझना तो कोई भी जो outlet होता है वह जो currency को लेता है वह base exchange rate से कम price पे उसको rate लेता है और जब sell करता है तो इस type के question cat में आ जाते है LRDI तो इसको बहुत अच्छे से समझना आप यह ना वो दिमाग में fundे clear रहेंगे तो question अच्छे से समझ में भी आएगा A currency exchange outlet uses the local currency L to buy and sell 3 international currencies A, B and C Local उसकी L है और international currencies A, B, C है But does not exchange one international currency direct with another जैसे A को B से direct वो exchange नहीं करेगा ठीक आगे the base exchange rate of A, B and C with respect to L are in the ratio 100, 120 and 1 यहां से हमारी काम की चीज़ चालू होती है तो A, B और C यह 3 international currencies है A, B, C इनका base exchange rate B, E, R with respect to L क्या है 100, 120 and 1 तो मैं इसको के लिखनो 100 X, 120 X and X ठीक है आगे पढ़ते The buying exchange rate of each A, B, C with respect to L are 5% below the corresponding base exchange rates यहना आराम आराम से करो तो buying exchange rate क्या हो जाएगा Buy में लिकरों 100 में 5% कम करोंगा तो 95 X हो जाएगा 120 का 5% कित्ता होता है 120 का 5% 6 मतलब 6- कर दो तो क्या हो जाएगा 140 X और C का कित्ता हो जाएगा 0.95 X बिल्कुल आराम आराम से करते जाएगा ज्यादा सोचने का काम ही नहीं जबरन कई लोग cat को बहुत तफ बनाते हैं तफ होता नहीं आप बस point पड़ते जाओ आराम आराम से point बनाते जाओ तो अपने आप solve हो जाएगा तो आप अभी भी जित्ता टाइम बजा बिल्कुल टेंशन मतलो आराम आराम से आप करोगे LRDA ही बहुत अच्छी आपकी जाएगी और मैस में उमीद है आपकी वेसे भी बहुत अच्छी होगी लेकिन वो कोर्स भी आपको बहुत हेल्प करेगा टिक आगे तो 110 हो जाएगा X 120 का 10% 12 यहने 132 X और इसका क्या हो जाएगा 1.1 X ठीक दो वो कुछ नहीं कर रहे है basic percentage लगाया है ठीक आगे The following facts are known about the outlet on a particular day एक particular day में यह सब दिया हुआ है क्या दिया है वो पढ़ लेते है 1st point amount of L used by the outlet to buy C is equal to amount of L it received by selling C मतलब यह buy करने में जितना amount यूज कर रहा है C को है ना उतना ही amount ही हो रहा है इसको sell करने में यूज कर रहा है है ना ठीक है तो 0.95 X जो है है ना into मानलो इसकी A unit वो खरीद रहा है है ना A unit खरीद रहा है तो into A into B करके यह कर दिया तो इसको solve करेंगे तो X से X cancel हो जाएगा तो A upon B के आ जाएगा is equal to यह 19 denominator में और 22 upon 19 ठीक ठीक तो A by B हम याद रखेंगे 22 by 19 इसको equation 1 बोल देते है ठीक यहां तक कोई देखा है 2nd amount of L used by outlet to buy A and B A and B को buy करने का ratio जो है outlet का वो 5 is to 3 में है और amount of L outlet receipment cells करने पे A और B का जो ratio है वो 5 is to 9 है ठीक तो buy करने का दे दिया तो buy करने पे मान लेते हैं यह है 5 is to 3 का ratio था अच्छा सबको एक साथ ही उस करूंगा 4th point एक बार फिले point पढ़ लो 4th point में क्या लिखा हुआ the outlet has received 88,000 units of L by selling during the day A को sell करने पे उसको कित्ती units of L मिल लें 88,000 5th point अब देखो 5th और 6th point काम के है देखो अब पे पूरा A पे ध्यान दो देखो some amount of Ls पे ध्यान मत दो 2500 units किसकी है A की 2500 इसकी unit है ठीक ध्यान से देखना फिर कुछ खरीदी होंगी खरीदने में A और B का ratio क्या था देखो यह बारे खरीदने 5-3 यहने मान लो 5 P A की खरीद ली है ना तो 5P अगर A की खरीद ली तो B की कित्ती खरीदी होंगी 3P है ना अब देखो 25 25 थी कुछ खरीदी कुछ बेची होंगी तो बेचने वाले को माइनस कर देते हैं है ना sell करने का ratio क्या था 5-9 तो 5 Q मान लो बेच दी है ना 5P और 3P खरीदी A और B की 5 Q और 9 Q बेच दी है ना 2nd और 3rd point से अब 2500 थी कुछ खरीदी कुछ बेच दी तो अब बची कित्ती यह बची हुई 6 point में लिखा हुआ 3,300 तो is equal to 3,300 ठीक तो यहां से देखो 5 into P minus Q is equal to 800 तो यहां से P minus Q क्या आ गया हमारे पास 65 जा वह होता है है ना तो P minus Q क्या हो गया 160 एक ही equation हो गई दूसरी equation देखते है अब B के respect में देखो B की कितनी है हमारे पास 4800 units of B 5th point से तो लिख लो 4800 प्लस B कित्ती खरीदी होंगी A अगर 5P खरीदी थी 2nd point से तो B कित्ती खरीदी होंगी 3P तो प्लस 3P कर दो बेची कित्ती होंगी 3rd point से अगर A 5Q बेची थी तो Q B कित्ती बेची होंगी 9Q 3P minus 9Q is equal to आखरी में 6th point पड़ो B कितना बचा हमारे पास 4800 पहले था 4800 ही बाद में तो लिख तो आसान हो गया तो यह 3rd से cancel हो जाएगा 3P is equal to 9Q then P is equal to 3Q अचाब P की जगा 3Q में direct इस equation में रख देता हूं ठीक है तो 3Q minus Q 2Q is equal to 160 Q is equal to 80 Q की value क्या आगई 80 अगर Q 80 आगया तो P कित्ता आजाएगा? P is equal to 3Q क्या था? 3Q 83 से 24 240 Q कितना आजाएगा? 80 I hope इतना समझ में आपको आगया होगा ठीक है तो अब ध्यान से देखना अब blueprint से में लिख रहा हूं अब A और B को दुबारा देखो 2500 unit थी A की प्लस 5P तो 5 into 240 5 into 240 कित्ता आजाएगा? 1200 तो 1200 इसने P की खरीदी होँगी A की खरीदी होँगी माइनस 5 Q 5 Q कित्ता आजाएगा? 400 400 बेच दी होँगी तो फाइनली बचा कित्ता 30 300 तो यह होगा इनकेस कोई question आजाए तो moral answer देदेंगी इसे B के इसके पास कित्ती थी? 4800 थी प्लस 3 P 720 इसका अंतलब 720 इसने खरीदी माइनस 9 Q 720 ही बेच दी तभी 4800 का 4800 रहा तो नीचे जिके चित्ते भी question आएगे तो वो तब देखो बहुत आराम से हो जाएगे ठीक है? कई जगह इसको option से करके किया गया questions को लेकिन मेरा मानने इस टाइप का कोई भी question आ जाता है और देखो कोई tough नहीं था logic अगर आपने भी solution देखा होगा तो है ना तो इत्ता ही आसान था तो आप बिन option के भी कर सकते थे जब रहान assume करके हम क्यों option से करें अगर D option मिलता तो ABCD 4 option कौन चेक करेगा इत्ता सन में आगे कित्ता खरीदा कित्ता बेचा अब यह price निकाल लेते हैं उसके लिए देखो fourth point था fourth point क्या है the outlet received 88,000 units of L by selling sell कर रहा है एको during the day अच्छा एको वो sell कित्ता कर रहा है हमने निकाल लिया 400 400 वो sell कर रहा है और एको sell करने का जो price है वो क्या है 110 x कमा कित्ता रहा 88 1000 units of L यहां से यह 3 0 114 44 2 is 88 x की value आ जाएगी x2 आ गया तो अब जैसे 100 x था वो क्या हो जाएगा अब ध्यान से देखो अगर मैं इसको rough कर दूं तो 100 x क्या हो जाएगा 200 95 2s 190 और 220 220 चीशन में आगे यह से 240 240 फिर 228 है ना 114 x 22 228 फिर 32 का डबल किता आता है 64 64 264 264 264 C का क्या हो जाएगा x की वालुक है 2 फिर 0.95 into 2 1.9 और इदर 2.2 आखरी में आखरी में क्या 2.2 अब सिर्फ C से रिलेटेड एक पॉइंट बचाएगा अब C का सिर्फ एक पॉइंट बचाएगा कि कितना खरीदा और कितना बेचा वह भी कर लेते हैं तो देखो C जो है वह फर्स्ट पॉइंट में A by B 22 by 19 था अब देखना C की unit कितनी थी 48,000 थी X खरीदा मानलो A खरीदा और B बेजा तो A-B is equal to 51,000 बचा शिक्स पॉइंट में देखना 51,000 लिखाओगा है ना तो यहां से A-B कितना आ गया 3,000 A-B 3000 और A और B का ratio of equation 1 में कहले खाया 22 to 19 ratio में difference कितने का 3 का तो 3 से डिवाइड करूँगा 3,000 को तो क्याएगा 1000 मतलब A की value क्या हो जाएगी 32,000 और B की value क्या जाएगी 19,000 यह C का भी काम हो गया ठीक अब बस अंसर बताओ पहला How many units of currency A did the outlet buy on that day A की कितनी खरीदी उन्होंने यह 1200 तो पहले question का अंसर क्या हो जाएगा 1200 दूसरा How many units of C did the outlet sell कितनी बेची तो A खरीदी थी B बेची B मतलब 19,000 दूसरे का option 1 19,000 ठीक 3 What was the base exchange rate of currency B with respect to L ठीक है क्या है base exchange rate 240 अब तो कुछ नहीं करना सीधे सीधे अंसर लिखना है 240 44th What is the buying exchange rate क्या लिखा buying exchange rate of currency C with respect to L buying कितना था 0.95 X था 22 था 1.9 हो जाएगा वही लिखा है 1.9 Option 3 तो देखो कितने असान थे है न तो देखना 18th minute में हमारा यह complete हुआ solution जिसमें शुरू के 2-3 minute तो मैंने आपको वो दिये थे lecture दिये थे ठीक है और अपने course का फैदे बताये थे ठीक है तो 15 to 16 minute का यह था और देखो मैंने बहुत detail में समझा है तब जाके 15 minute तो 10 to 12 minute में यह question आप कर सकते थे तुम ही दे समझ में यह आया होगा ठीक है और अभी भी आपके पास time है अगर आप बहुत अच्छा revision करना चाहते हो एकदम specific revision point to point revision करना चाहते हो 300 questions का revision मेरा personal मानना है कि जरूर करो ठीक है payment details आपको screen पे दिख रही होंगी तो आपको pay करके support at the the creatorsworld.com पे transaction detail भीज़ देजिए तो आपको within 3 hours पूरी 12 की 12 links मिल जाएंगी ठीक है 10 PM के पहले ही अगर आज आप करते हो तो 10 PM के पहले ही मिल जाएंगी ठीक है तो thanks for watching this video